देश मना रहा है संविधान दिवस की सत्तरवीं वर्षगांठ। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने संसद के विशेष सत्र को किया संबोधित। प्रधानमंत्री ने देशवासियों को संविधान दिवस की शुभकामनाएं दी। कहा, एक सौ तीस करोड़ भारतीयों ने लोकतंत्र के प्रति आस्था को कभी कम नहीं होने दिया। मुख्यमंत्री ने संविधान दिवस पर विधानसभा के विशेष सत्र में संकल्प पत्र पर चर्चा की। कहा, चौदह अप्रैल दो हज़ार बीस तक प्रदेश में मूल कर्तव्य जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। और प्रदेश में भी संविधान दिवस पर अनेक कार्यक्रम आयोजित। संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा और अधिकारों का पालन करने की शपथ दिलाई गई। नमस्कार, मैं पल्लवी और अब समाचार विस्तार से। देश आज संविधान दिवस मना रहा है। संविधान सभा ने छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान अपनाया था। संविधान के प्रावधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को पूरी तरह से प्रभावी हुए थे, जहां से भारत की एक गणतंत्र के रूप में शुरुआत हुई थी। संविधान सभा का संविधान अंगीकृत करने की सत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए संसद के केंद्रीय सभागार में दोनों सदन की संयुक्त बैठक आयोजित की गई। विपक्ष के सदस्यों ने इस आयोजन का बहिष्कार किया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान दिवस के मौके पर संसद के विशेष सत्र को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सत्रहवीं लोकसभा में अड़तीस महिला सांसदों का चुना जाना गर्व की बात है। राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय युवा संसद योजना वेब पोर्टल को लॉन्च किया और साथ ही ढाई सौ रुपए का एक सिक्का भी जारी किया।
लोकसभा में आज तक की सबसे बड़ी संख्या में अठहत्तर महिला सांसदों का चुना जाना हमारे हमारे लोकतंत्र की गौरवपूर्ण उपलब्धि है। महिलाओं को शक्तियां प्रदान करने संबंधी स्थायी संसदीय समिति में आज शत प्रतिशत सदस्यता महिलाओं की है। यह एक महत्वपूर्ण सामाजिक और राजनैतिक परिवर्तन है जिसमें आने वाले कल की सुनहरी तस्वीर झलकती है।
उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने कहा कि पिछले सत्तर साल में देश के संविधान ने भारत के हर नागरिक के हितों की रक्षा की है।
Decades, we should look back with legitimate pride that our country has not only adhered to its democratic constitu- constitution, but also has made tremendous progress in breathing life into the document and deepening the democratic ethos. We have progressively put the Republic, public at the center of the Republic and emerged not only as the largest democracy, but as a country that continues to remain a glowing symbol of a vibrant, pluralistic culture with a flourishing parliamentary system, with the Constitution acting as the bulwark in protecting the rights of a free society.
संविधान दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, सरदार पटेल, मौलाना आजाद, सुचेता कृपलानी और तमाम महापुरुषों के योगदान को याद किया तथा संविधान जैसी महान विरासत सौंपने के लिए उन्हें नमन किया। संसद के सेंट्रल हॉल से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज हर देशवासी को संविधान दिवस की शुभकामनाएं दी और कहा कि एक सौ तीस करोड़ लोगों ने भारत के लोकतंत्र के प्रति आस्था को कभी कम नहीं होने दिया और संविधान को एक पवित्र ग्रंथ माना। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे संविधान में दो संदेश साफ लिखे हैं, भारतीयों के लिए गौरव और भारत के लिए एकता, और इन दोनों संदेशों ने भारत की गरिमा को बरकरार रखा है और ये तय किया है कि भारत की एकता मजबूत बनी रहे। पीएम ने संविधान में लिखे हम भारत के लोग का जिक्र किया और कहा कि भारत के लोग ही संविधान की ताकत हैं, प्रेरणा है और उद्देश्य भी हैं।
मैं विशेष तौर पर एक सौ तीस करोड़ भारतवासियों के सामने नतमस्तक हूं, जिन्होंने भारत के लोकतंत्र के प्रति आस्था को कभी कम नहीं होने दिया। हमारे संविधान को हमेशा एक पवित्र ग्रंथ माना, गाइडिंग लाइट माना। संविधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष, उत्कर्ष और निष्कर्ष का मिला जुला भाव लेकर के आए हैं। संविधान को अगर सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा, dignity for Indian and unity for India. इन्हीं दो मंत्रों को हमारे संविधान ने साकार किया है। नागरिक की डिग्निटी को सर्वोच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखा है। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपने हर कार्यक्रम में, हर बातचीत में हम ड्यूटीज पर फोकस करें। जनता के साथ संवाद करते समय ड्यूटीज की बात करना हम न भूलें। हमारा संविधान हम भारत के लोग से शुरू होता है। We the people of India. हम भारत के लोग ही इसकी ताकत हैं, हम ही इसकी प्रेरणा है और हम ही इसका उद्देश्य हैं। मैं जो कुछ हूं वह समाज के लिए हूं, देश के लिए हूं। यही कर्तव्य भाव हमारी प्रेरणा का स्रोत है। मैं आप सभी का आह्वान करता हूं कि हम सब इस संकल्प शक्ति के साथ मिलकर भारत के एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर अपने कर्तव्यों का पालन करें।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आज चंडीगढ़ में हरियाणा विधानसभा के एक दिवसीय विशेष सत्र में संविधान दिवस पर संकल्प पत्र सदन में प्रस्तुत करते हुए चर्चा आरंभ की और संकल्प पत्र पढ़कर भी सुनाया। मुख्यमंत्री ने सदन को इस बात से भी अवगत करवाया कि प्रदेश के जन जन को मूल कर्तव्यों से परिचित करवाने के लिए आज से लेकर बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक सौ उनतीसवीं जयंती चौदह अप्रैल दो हज़ार बीस तक पूरे प्रदेश में मूल कर्तव्य जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये सदन इस दिशा में हर संभव प्रयास करने का संकल्प लेता है ताकि हम एक सशक्त भारत निर्माण में सफल हो सकें।
मानना है कि किसी भी सभ्य समाज में अधिकार और कर्तव्य एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। हाल ही में हमने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का एक सौ पचासवां जयंती वर्ष मनाया है। उन्होंने कहा था, right is duty well performed, अर्थात कर्तव्य का सही निर्वहन ही अधिकार है। यह कटु सत्य है कि स्वतंत्रता के बाद से हमारे देश में मूल अधिकारों पर मूल कर्तव्यों के मुकाबले बहुत अधिक बल दिया गया। शुरू में शायद ये आवश्यक भी था, परंतु अब समय आ गया है कि अपने लोकतंत्र को और परिपक्व करने के लिए हम भारत के सभी नागरिक अपने मूल कर्तव्यों का दृढ़ता से पालन करें। इस संबंध में प्रदेश के जन जन को, विशेषकर युवा पीढ़ी को मूल कर्तव्यों से परिचित कर, परिचित करवाने के लिए आज से बाबा साहब भीम भीमराव अम्बेडकर जी की एक सौ उनतीसवीं जयंती अर्थात चौदह अप्रैल दो हज़ार बीस तक पूरे प्रदेश में मूल कर्तव्य जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। इसमें शिक्षण संस्थाओं, नागरिक संगठनों व सरकारी विभागों द्वारा मूल कर्तव्यों पर वार्ता, संगोष्ठी, प्रश्नोत्तरी, वाद विवाद प्रतियोगिताएं, विचार गोष्ठियां, निबंध लेखन व पेंटिंग प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगी। हर नागरिक को उसके मूल कर्तव्यों के बारे में अवगत करवाने तथा दैनिक जीवन में इनका अनुपालन करने की आवश्यकता पर बल देने में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। इसलिए ये सदन इस दिशा में हर संभव सतत तथा प्रभावी प्रयास करने का संकल्प लेता है तथा हम एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य के रूप में एक सशक्त भारत गणराज्य के रूप एक सशक्त भारत निर्माण में सफल हो सकें।
संविधान दिवस के अवसर पर कुरुक्षेत्र के शेख चेहली मकबरे में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा आयोजित किया गया, जिसमें स्कूली बच्चों, पर्यटकों और विभाग के कर्मचारियों ने संविधान की उद्देशिका का पाठन किया। पुरातत्वविदों ने संविधान निर्माण का इतिहास और महत्व के बारे में जानकारी दी।
संविधान दिवस का पालन कर रहे हैं। इसमें जनरली स्कूली बच्चों को बुलाया जाता है, हमारा पूरा स्टाफ आता है और पर्यटक आते हैं। इससे संविधान की उद्देशिका का हम पाठ करते हैं और संविधान में जो मूलभूत बातें हैं वो प्राचीन भारत में ही जुड़ी हुई थी। जैसा कि मैंने बताया, गणराज्य सोलहवीं छठी शताब्दी से ही भारत में गणराज्य की स्थापना हो चुकी थी। तो भारतीय संविधान ने भारत की सारी प्राचीन परंपराओं को, धरोहरों को, विचारों को इसमें समाहित किया और समाहित करने के बाद हमारा भारतीय संविधान बना। तो भारतीय संविधान भारत की बहुत पुरानी सभ्यता संस्कृति के सारे मूल तथ्यों को लेकर लिया गया है। इसी चीज़ को हम बच्चों को बताते हैं और हम इस चीज़ को का पाठ।
हमारे संविधान में एक बहुत ही खासियत है, इसमें सभी जाति, धर्म, संप्रदाय सभी लोगों को समान रूप से स्थान दिया गया है और सभी लोगों को अपने विचारों की व्यक्त अभिव्यक्ति, हर चीज़ की स्वतंत्रता प्रदान की गई है एक निश्चित दायरे में रहते हुए। और हम इस दिवस को मनाने का विशेष रूप से महत्व यह है कि हम अपने साथ जुड़ने वाले पर्यटकों को, बच्चों को, भावी जो कल देश के हमारे नागरिक होंगे, उन सबको हमारे जो संविधान है इसके महत्व के बारे में उनको हम जानकारी दे सकें और इसके महत्व को बताएं, जिससे जो ये हमारी लंबी एक विरासत जो परंपरा भारत की है वो आगे भी बनी रहे, कायम रहे।
हम सभी के लिए फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ बराबर के महत्वपूर्ण हैं। हमें सिर्फ अपने अधिकारों के बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें अपने कर्तव्यों के बारे में भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये दोनों साथ साथ चलते हैं। यही संविधान की इंटेंशन थी।
फरीदाबाद के सूरजकुंड में पुरातत्व विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों ने पुलिस, स्वास्थ्य अधिकारी और पर्यटन विभाग के साथ मिलकर संविधान दिवस मनाया। इस अवसर पर सभी ने सामूहिक रूप से संविधान का पालन करने की शपथ ली और संविधान की महिमा पर प्रकाश डाला।
डिपार्टमेंट है सबको इकट्ठा करके, अपना पुलिस विभाग है, अपना स्वास्थ्य विभाग है, अपना पर्यटन विभाग है, सभी को एकत्रित किया। और हमने जो यहाँ और भी <clears throat> आने वाले पर्यटक हैं, डिपार्टमेंट के सभी लोग हैं, सबको इकट्ठा करके हमने संविधान के बारे में बताया और शपथ ली कि आगे से जो भी होगा अच्छा करेंगे, हम संविधान की पालना और अनुपालना करेंगे।
आज सत्तरवां उसका स्थापना दिवस है और पांच पांचवा उसका उत्सव है। तो इस बारे में मैंने जो बताया था कि भारत के संविधान की जो शपथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा था, उसके हमने अनुसूचित अनुकंपा करने की शपथ ली है। यहाँ पे में अलग अलग राय हो सकती है, लेकिन मेरा अपना मत है कि सब जो देश में चल रहा है वो सिर्फ संविधान की वजह से चल रहा है, इसकी पालना की वजह से ही चल रहा है। नहीं तो यहाँ पे जंगल राज कायम होता था। ये लॉ एंड ऑर्डर जो है वो संविधान की वजह से है।
संविधान दिवस पर भिवानी में युवाओं और प्रबुद्धजनों ने अपने विचार साझा किए। पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने बताया कि भारत का संविधान देश के नागरिकों को मौलिक अधिकार और कर्तव्यों की जानकारी देता है। ये हस्तलिखित संविधान है और इसमें अड़तालीस आर्टिकल हैं। संविधान हमें मौलिक अधिकार, समानता और आरक्षण की व्यवस्था के बारे में बताता है।
जो समितियाँ तैयार की गई, तो अलग अलग जो अधिकार और कर्तव्यों के बारे में इसके बारे में बताया गया कि क्या क्या अधिकार होने चाहिए, क्या कर्तव्य होना चाहिए। तो ये हमारे जो संविधान के अंदर सब निहित है। तो छब्बीस जो, जो नवंबर आज के दिन और उन्नीस सौ पचास को हमारा जो संविधान जो निर्मित हुआ था, संविधान जो तैयार हुआ था, तो आज हम उसी के दायरे में हर सुविधाएं प्राप्त करते हैं।
देखिए, इसमें प्रत्येक व्यक्ति का अपना अधिकार है और यह विभिन्न क्षेत्र से लिया गया है, विभिन्न देशों से लिया गया है और यह प्रत्येक व्यक्ति के लिए मौलिक अधिकार समान है।
आज भारत देश के निर्माण में सबसे बड़ा किसी का योगदान है तो जो कानून बनाए गए, संविधान बनाया गया देश का, उसका सबसे बड़ा हाथ है। जो भी समस्याएं होती हैं, जो कोई निपटारा, कोई कानून बना दिया, विधेयक पास हो गया संसद में संविधान के अंतर्गत, और जो सरकार बनाने का मौका किसी को देना, सब कुछ संविधान के अंतर्गत आता है। और अगर देश में संविधान का निर्माण नहीं होता तो देश शायद कुछ अलग ही दिशा में होता। तो बाबा साहब अम्बेडकर ने देश के लिए बहुत बड़ा काम किया। और।
कैथल में संविधान दिवस निष्ठा और उत्साह से मनाया गया। उपायुक्त डॉक्टर प्रियंका सोनी ने अधिकारियों और कर्मचारियों को संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा रखने और अपने अधिकारों तथा कर्तव्यों का पालन करने की शपथ दिलाई। पत्रकारों से बातचीत में उपायुक्त ने कहा कि संविधान में देश के नागरिकों को अनेक अधिकार दिए गए हैं, जिसका हमें पालन करना चाहिए।
निहित है बातें, उन्हें हमें हमारे जहन में बिठाना चाहिए और उनका हमें पूरी तसल्ली से हमें उसकी पालना भी करनी चाहिए और हमें ऐसे कार्य करना चाहिए जिससे हमारे देश की प्रगति हो और वो आगे बढ़ सके और हमारे पूरे विश्व पटल पे हमारे देश का नाम रोशन कर सके।
संविधान दिवस के अवसर पर युवाओं में काफी उत्साह देखा गया। उन्होंने कहा कि देश का संविधान विश्व में एक अनोखा संविधान है।
रीढ़ की हड्डी हमारे शरीर के लिए ज़रूरी मानी जाती है, इस तरह हमारा संविधान माना जाता है। हमारे संविधान को लेकर बहुत लोगों के अलग अलग व्यूज़ हैं। कोई हमारे संविधान के लिए अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू रखता है, कुछ बुरे पॉइंट ऑफ व्यू रखता है। और अगर देखी जाए ये हमारे कर्तव्यों के लिए, हमारे मौलिक अधिकारों के लिए, सबके लिए बहुत ज़रूरी है। ये हमारे वैसे तो मौलिक अधिकार, हमारे कर्तव्य हर व्यक्ति पर्सनल इंडिविजुअल जानता है हमारे अधिकार क्या हैं, पर संविधान।
और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। देश मना रहा है संविधान दिवस की सत्तरवीं वर्षगांठ। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने संसद के विशेष सत्र को किया संबोधित। प्रधानमंत्री ने देशवासियों को संविधान दिवस की शुभकामनाएं दी। कहा, एक सौ तीस करोड़ भारतीयों ने लोकतंत्र के प्रति आस्था को कभी कम नहीं होने दिया। मुख्यमंत्री ने संविधान दिवस पर विधानसभा के विशेष सत्र में संकल्प पत्र पर चर्चा की। कहा, चौदह अप्रैल दो हज़ार बीस तक प्रदेश में मूल कर्तव्य जागरूकता अभियान चलाया जाएगा।
और प्रदेश में भी संविधान दिवस पर अनेक कार्यक्रम आयोजित। संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा और अधिकारों का पालन करने की शपथ दिलाई गई। समाचारों में आज बस इतना ही। नमस्कार।